साथ यों पच्चिम मंगार के लोगों से विश्वास गात करने वाली दीदी दीदी इतना समझ लो ये देश की जनता गल्ती माप कर सकती है ये देश की जनता अगर आप से कोई गल्ती हो गई तो माप करने के लिए हमेशा तयार रहती है लेकिन ये हिंदुस्तान की जनता ये पच्चिम बंगाल की जनता सब कुछ माप कर सकती है विश्वास गात कभी माफ नहीं कर सकती और दीदी आपने विश्वास गात किया है आपने विश्वास गात किया है आज जो पच्चिम मंगाल में गुसा है वो आपके विश्वास गात का है और इस विश्वास गात की कीमत ये नौजवान लेके रहेगा दीदी लेके रहेगा दीदी आपके जमीन खिसक चुकी है और दीदी देख लेना तैईस तारीक को जम लती जाएंगे चारों तरफ कमल खिलेगा तो तुमारे विधायक भी आपको छोड़ करके भाग जाएंगे दीदी देख लेना आज भी दीदी तुमारे चानिस विधायक मेरे संपर्क में है आज भी दीदी तुमारा पेचना मुश्किल है आप क्योंकि आपने विश्वाजगात किया है हालत ये है अब सुनिए दीदी क्या कह रही है सुनेंगे दीदी क्या कर रही है गुशा इतना है गुशा इतना है दीदी कह रही है अब दीदी कह रही है अब वो यहां की और दीदी ने माटी और मानुस की बाते कही दी न दीदी ने माटी को छोड़ दिया है और दीदी ने गोचना की है कि वो अब मुझे बंगाल की मित्ती और पत्थरों से बना रजगुल्ला खिलाना चाहती है वाह क्या सवभाग्य है दीदी मुझे बंगाल की मित्ती और पत्थरों से बना रजगुल्ला खिलाएगी भाईव बेनो बंगाल की मित्ती का रजगुल्ला का मतलब क्या होता है जिस मित्ती पर राम कृष्णा परमाउस परदा हुए जिस मित्ती पर स्वामी विवेकानन परदा हुए चैतन्य महाप्रभू परदा हुए जगदिस चंद्र बोथ हुए नेता जी सुभाद बाभू हुए शामा प्रसान मुखर जी हुए ऐसे ऐसे महाप्रोष अंगिनत महाप्रोष अंगिनत कांतिकारी जिनकी चरणरच इस बंगाल की मित्ती पर पड़ी है जिन महाप्रोषे के पैरों की दूल इन महाप्रोषों के पैरों की दूल बंगाल की माटी भाईयो बेनो वो माटी उसका रस्गुला मोदी को मिलेगा ये तो मोदी के लिए प्रसाद होगा प्रसाद दीदी मेरा भाग के खुल जाएगा क्योंकि मेरे लिए मिट्टी पवित्र है मेरे लिए मिट्टी प्रेरना है मेरे लिए मिट्टी उर्जा है दीदी मैं इंतजार करूँगा दीदी मैं इंतजार करूँगा बंगाल की मिट्टी के रजगुले की मैं आपका बहुत आभारी हूँ दीदी में एडवांस में आपका आभारी वेक्ता करता हूँ ऐसा ऐसा पवित्र प्रसाद किसी के अंदसीव नहीं होता है और दीदी आपने ये भी कहा है इस रजगुले में यहां के पत्थर भी होंगे मैं इसके लिए भी आभारी हूँ क्योंकि आप जितने रजगुले बना के भेजोगी उसमें जो पचास सो पत्थर आएंगे तो जो पत्थर तुमारे गुन्डे यहां के निर्दोष नागरिकों के सर फोड़ने के लिए काम लेते हैं वो पत्थर भी तुम मैं भेजोगी तो इस बंगाल के पचास सो नागरिकों के माथे भी बच जाएंगे जुरूर पत्थर भेज दो मुझे और जितने जादा भेज सकती हो भेज दो ताकि यहां के नागरिकों के माथे भुटने से कम से कम इतने पत्थर तो कम हो जाएंगे साथियों इनी मापुरुशों ने पसिब मंगाल को सामाजीक और राजनीतीक चेतना का केंद्र बनाया है अब उनी के आशिरवात से आपका ये मोधी आपका ये चोकिदार मंगाल का पुराना गवराओ वापिस लाएगा भाई